तो गाइस मैं आज आपके थशेद करूंगा काईगर की रियल टाइम माइलेज तो अभी मैंने सारे मेटर रीसेट कर दी हैं फ्यूल यूज एवरेज पर किलमेटर तो चलो चलते हैं सिटी में हम चेक करते हैं आपको लाइव रिकॉर्डिंगे कि कितनी आवरेज दे दी है मुझे मेरी पहली विडियो में काफी लोगों के कमेंट आई थे कि आप सीटी में और हाईवी पर कितनी मेयले ले रहे हूं तो मैंने सुछ आपके लिए स्पेशल एक वीडियो गना दू कि मैं सिटी में कितनी माइले ले रहा हूं आप देखिए मैंने अभी जो मीटर है वह जीरो कर दिया है चलो देखते हैं मुझे राउंड पंदरा किलो मेटर जाना भी अपने चंडीगड में हूं देखते हैं ट्रैफिक भी काफी है कितनी चलो लेट स्टार्ट और ये माइलेज जो होगी है विद एसी होगी अभी गाड़ी ने कैलकुलेट शुरू नहीं की माइलेज देखते हैं क्या मैले मिलती है आज हमें सिटी में कि अधिक लिए जो स्टार्ट हुए सिक से हुए है जो देखते हैं कहां तक जाती है एट पॉइंट एट पाइट नाइन और यह बढ़ी है मैलीज अगल कुछ गहना चाहिए अधि और यह है फर्स्ट रेड लाइट पर लाइट लाइट पर लाइट लाइट आप देखें कि एवरेज दिरे दिरे बढ़ रही है कि i bought at the masse me इस विए वी वालसि बढ़ाय की इलेवन 20 मिट्र बढ़ घी है तब है गाड़े जादा निचलिए दो एक जड़ किलो मेटर चलिए लेध सी कितनी मैले मिलती है मुझे 15 किलो में Wow की को सीटी ड्राइविंग है 50-60 से ज्यादा चला भी नीच करते है कि अब रहे पहुंच चुकिए बारा किलो मिटर और जो मुझे रास्ते में लाइट्स पॉइंट आएंगे वह राउंड टेन्ट फिफ्टीन लाइट्स पॉइंट आएंगे जहां मुझे एक यह निया अराउंड वन मिनिट के लिए तो रुपना ही पड़ेगा अब जब पहुंच चुकी है तीरा किलो मेटर अड़ी राउंड तीन किलो मेटर चलिया अब अगर मैं इतनी ट्रैफिक में पंद्रा की मैले निकाल लेता हूं तो यह बेस्ट मैलेज होगी और यह सब के लिए पंद्रा की मैलेज सफीचैंट है 21 मालेज एक और रेड लाइट आ गई है और जो अराउंड है इस फिफ्टी सेकिंड की जैसे ही मैलेज बढ़ने लगती है लाइट पाइंट पे फिर मैलेज डाउन जाती है अगर मैं अपनी दीजल की बात करूं तो मुझे इस कंडिशन में वह स्तारा की डीजल गाड़ी है जो अगर पैट्रोल में पंद्रा की आवरेड देती इस कंडिशन में तो बहुत अच्छी है अच्छी में आपको हर किलोमेटर पे रेड लाइट मिलेगी पर एक किलोमेटर पे पुछ जगा बे तो यह आपको हाफ किलोमेटर पर मिलेगी तो इस कंडिशन में गाड़ी की मैलेग निकालना बहुत मुश्किल है तो अब एक्च्छल मैलेग आपको पता लगे कि सिटी में क्या है काईकर की नो यह नो टर्बो वेरिंट है जैसे हम रेलाइट पर खड़े होते हैं साथ के साथ ही जो के एंपील है वो डाउन उतरत है अगेन वन मोर रेलाइट 75 सेकंड्स अगर यह जैसे बढ़ने लंगती है फिर रेड लाइट हो जाती है काई लोकल में एवरेट 14 परस जा चुकी है अगर यह राउंड दस किलोमेटर और चलना होगा तो माइले अराम से 15 किलोमेटर क्रॉस कर जाएगी एक और रेड लाइट स्वारत नहीं करा कि आपना होगा लाइट जो गाड़ी हो दस किलोमेटर चल चुकी है और जो फ्यूल अभी कंस्यूम हुआ हो वह है 0.7 लीटर अवरेज फॉर्टिन पॉइंट टूंकी पहुंच चुकिए मैलेज और एक और रेड लाइट तो गाइज आप देखी रहे हैं कि जो गाड़ी की मैलेज और फॉर्टिन पॉइंट सिक्स जा चुकी है इसक चुक दर्फॉर माइलेज किसक तो रहना क्या है कि एक तो रूट पॉर्टिन पॉइंट सेवन पॉर्टिन पॉर्टिन सेवन पॉर्टिन सेवन जवलो देखते हैं अभी कि कहां तक पहुछती है 15-20 किलोमेटर में मैलेज तो गाइस जो सिटी की माइलेज मुझे मिल रही है अभी 15 तक तो पहुंच चुकी है और आराउंड चार माइल लाइट पाइंट तो मुझे रैट मिली ही थी तो देखते हैं 15 किलोमेटर के रन में एक्चुल माइलेज क्या मिलेगी हमें अभी थोड़ी देर में मैं अभी घर पहुंचाओंगा तो यह मेरा ट्रैवल था यह था चंडिगड में पीजी आई से जीर्गपूर तक का जो मेरा हॉम डाउन है तो नॉट बैट माइलेज थी ट्रैफिक में आप चोथे और पांच अमेकेर में तो बहुत कमी चलाते हूं फॉर्थ में चलती है तो इसके हिसाब से काड़ी के मैलेज बहुत अच्छी है और मैं आपको इसके बाद एक हाईवे पे इसका रन करूंगा हाई भी माइलेज टेस्ट दिखाऊंगा और वो टेस्ट होगा फूल टैंक फूल टैंक तो फूल टैंक माइलेज की मुझे ऐसी कभी दिक्कत आनी देए इसमें अगर सिटी डाइवे में आप अंधरा के अवरेज ले रहे तो बहुत अच्छी है और आपको यह विंटर में राउंड सिटी में ठारा उंडिसकी मिल जाएगी इसी ली और गाड़ी अरां से देंगी इसमें आप देखी रहे और 15.7 पर पहुंच चुकी है माइलेज तो गाई यह था काईगर का माइलेज टेस्ट जो मुझे एक्ट्वल माइलेज मिली है 15.2 की और यह माइलेज पहुंच चुकी थी अरांड 15.8 15.7 तक द्यू टू ट्रैफिक यह कंजेशन यह माइलेज थोड़ी कम हो गई है तो अगर गाईज यह आपको माइलेज अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए तो अभी माइलेज आप देखेंगे में 15.1 की है और जो किलोमेटर पर एवरेज देरिये स्ताइक पॉइंट फाइव की गाड़ी जो मेरी चली है 16 किलोमेटर चली है अभी 16.9 और इसमें है जो मेरा फ्यूल कंज्यूम हुआ है इस रन में 1.1 लीटर बता रहे है अभी तो यह हाँ ठीक है 1.1 पंदरा की 15.15 की अवरेज बहुत अच्छी अवरेज है तो आपको गाड़ी लेके कोई दिक्कत नहीं होगी यह नहीं है कि गाड़ी आपको 8-9 की अवरेज देगी अच् सेफ इंटिल देन टेक केर बाइबाई तो गाइज यह था काईगर का रियल टाइम माइलेज टेस्ट जिसमें मुझे मिली है राउंड पंदरा की माइलेज अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फोर नेक्स वीडियो एंड अपडे